अर्चना जी, सबसे पहले तो आपके फिल्म के बारे में जानना चाहेंगे, क्या रोल है आज आखिरी दिन है शूट का, तो किस तरह से एंजॉय किया शूट का पूरा?
सबसे पहले तो मैं अपने सारे भोजपुरी वासियों को, भोजपुरी दर्शक को मेरे तरफ से नमस्कार कहना चाहूँगी। और आज हमारे शेड्यूल का आखिरी दिन था, फिल्म पूरी तरह से कंप्लीट हो गई और पैकअप भी हो चुका और अभी तक हम इसी ड्रेस में बैठे हुए थे पैकअप के बाद कि हाँ निकलना है अब, बट आ गए हमारे सामने अखिलेश जी। सॉरी, क्या था, कट कट।
अर्चना जी, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह का रोल है और शूट का आखिरी दिन है तो क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं अपने भोजपुरी समाज, अपने भोजपुरी दर्शक को मेरे तरफ से नमस्कार कहना चाहूँगी। और आज शूट का आखिरी दिन था, मतलब ये हमारा सेकेंड शेड्यूल था और इसका आखिरी दिन था, अभी जस्ट पैकअप हुआ है।
तो रोल के बारे में जानना चाहेंगे, किस तरह का रोल है, जिस तरह से हमने सुना है कि ट्रायंगल लव स्टोरी है, तो
जी हाँ बिल्कुल, जो आपने सुना है वो सही है, ट्रायंगल लव स्टोरी है। और मेरा किरदार एक सीधी सादी नटखटी लड़की है और मेरा भाई बहुत ही बड़ा गुंडा रहता है और पहली फिल्म है जिसमें मेरी भाभी भी गुंडी रहती है। तो मुझे काम करके बहुत ही अच्छा लगा। और ख़ास तौर से मैं कहना चाहूँगी कि हमारे प्रोड्यूसर जी सीताराम सर सबसे अच्छे हैं और उनके साथ काम करके बहुत अच्छा लगा। हमारे डायरेक्टर प्रदीप जी हैं, उनके साथ भी काम करके बहुत अच्छा लगा, बहुत इंजॉय किए हम लोग। और आगे चाहेंगे कि सीताराम सर जी के साथ बहुत सारी फिल्में करें।
जैसे कि शूट का आखिरी दिन है तो सबसे ज़्यादा क्या एंजॉय किया, कोई ऐसा किस्सा जो दर्शकों को शेयर करना चाहेंगे? सबसे ज़्यादा सेट पे किसने परेशान किया, किस तरह से?
कोई ऐसा किस्सा नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान देवानंद मिश्रा जी ने किया। हम लोग रोज़ उनसे लड़ते झगड़ते रहते हैं। कुछ ऐसी बातें हैं जो बाहर नहीं बोलना चाहूँगी मैं, जिस बात को लेके हम लोग उनको रोज़ चिढ़ाते थे और वो गुस्साते थे, उस बात को लेके हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया। तो आनंद देव जी के साथ बहुत इंजॉय किए, बहुत मज़ा आया।
जैसे कि नया साल शुरू हो चुका है और आने वाला कोई प्रोजेक्ट होगा इस साल में, कौन कौन से प्रोजेक्ट है आपके आने वाले साल?
अभी मेरी एक फिल्म है आने वाली, दम है तो आ बिहार, राम बनाए जोड़ी, और ये हमारी तीसरी फिल्म है जीतब हम प्यार के बाजी।
इस फिल्म के लिए दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे, कुछ कहना?
मैं अपने दर्शक से कहना चाहूँगी कि इस फिल्म को ज़रूर देखिएगा, इसी फिल्म को नहीं, मेरे आने वाले सारे फिल्म को देखिएगा। खासकर इस फिल्म में कहानी बहुत ही अच्छी है और बहुत अच्छे तरीके से फिल्माया गया है, आप लोग को बहुत मज़ा आएगा। तो प्लीज़ इस फिल्म को ज़रूर देखिएगा। Thank you.
Dialogue मत पूछिएगा कोई भी।
हाँ, अभिलाषा जी, क्या कहना चाहेंगे, शूट का आखिरी दिन है और क्या सीक्वेंस आज चल रहा है आपके, क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले मैं सबको हाय बोलूँगी, नमस्ते बोलूँगी। और जैसे कि फिल्म का लास्ट डे है तो बट ऑब्वियसली खुशी है कि हमारी फिल्म कंप्लीट हो गई है, अच्छे से कंप्लीट हो गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सब कुछ अच्छा। बट अब लास्ट डे है तो हम सबसे अलग होंगे, सबसे बिछड़ेंगे, तो इस बात का थोड़ा सा दुख तो ज़रूर रहेगा।
जैसे कि आज शूट का आखिरी दिन है, प्रोड्यूसर्स की तरफ से एक छोटे से पार्टी का भी आयोजन किया गया है, तो क्या पार्टी के बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्या किस
यस, let's see, हमारे सर इतने अच्छे हैं, हमारे सीताराम सर इतने अच्छे हैं, तो पार्टी भी बट ऑब्वियसली अच्छी ही होगी। So we will enjoy the party.
अच्छा, आपके रोल के बारे में जानते हैं, किस तरह का रोल है, लव ट्रायंगल।
सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि भोजपुरी में बहुत कम साफ़ सुथरी फिल्में बनती है और ये उन फिल्मों में से है जो बहुत ही साफ़ सुथरी फिल्म है और बहुत ही लव स्टोरी है, ट्रायंगल लव स्टोरी है और बहुत ही खूबसूरती से फिल्माया गया है। हमारे प्रदीप सर, हमारे सीताराम सर, हमारे सारे को एक्टर, हमारे पूरे टेक्नीशियंस टीम ने बहुत ही अच्छे से मेहनत की है, तो ये फिल्म बहुत ही अच्छी बनी है। तो मैं यही कहूँगी कि let's see.
अच्छा अभिलाषा जी, आप एक सीरियल में भी काम कर रहे हैं, तो सीरियल के बारे में बताएंगे क्या है, मतलब किस तरह का रोल है और सीरियल के बारे में। अच्छा अभिलाषा जी, अपने प्रोडक्शन के लिए, अपने बैनर के लिए कुछ कहना चाहेंगे जो
यस डेफिनेटली, किसी भी फिल्म के पीछे सबसे बड़ा हाथ प्रोडक्शन का ही होता है। तो हमारी लक्ष्मी इंटरटेनमेंट और रुद्राक्ष फिल्म की तरफ से जो हमारा जो बैनर है उसके लिए हम और हमारी पूरी टीम आभारी है उस चीज़ के लिए कि उन्होंने इतनी अच्छे से अफोर्ड किया और अच्छी फिल्म बनाई है।
फिल्म के बारे में कोई डायलॉग होगा, कोई गाना होगा जो आपको काफ़ी पसंद आया हो, वो शेयर करना चाहेंगे?
मुझे पूरा नहीं याद है बट मैंने एक गाना फिल्माया था, उसके लिरिक्स बहुत अच्छे हैं। I will try my best.
मैंने सचिव जी सीताराम जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सीताराम सर तो he is always best, हमारे सबसे सीधे साधे और सबसे अच्छे प्रोड्यूसर हैं। सो मैं यही कहूँगी he is very nice guy. और not even Sitaram sir, हमारे सारी टीम, हमारी पूरी की पूरी entire team, basically camera team, direction team, actor team, सभी लोग बेस्ट हैं।
अच्छा, कोई डायलॉग या कोई गाना शेयर करना चाहेंगे फिल्म का?
यस, मैं गाना गाती हूँ। साथ छोड़िया ना जीवन भर इंतजार करिहा, साथ छोड़िया ना जीवन भर इंतजार करिहा, ए राजा जानो से बढ़ के हमसे प्यार करिहा, ए राजा जानो से बढ़ के हमसे प्यार करिहा, ए राजा जानो से बढ़ के। Thank you.
अच्छा, जाते जाते दर्शकों से कुछ कहना चाहेंगे इस फिल्म के लिए?
यस, अब मैं पूरे दर्शकों से कहूँगी कहना, सॉरी वापस, यस, मैं अपने सारे दर्शकों से कहना चाहूँगी कि वो हमारी इस फिल्म को देखें और हमारी इस फिल्म को हम सबको अपना आशीर्वाद, अपना प्यार दे, अपनी blessings they. Thank you so much.